कभी जात की अफीम सुगाती जाती है कभी धर्म की अफीम सुगाती जाती है उस सबसे उपर उठिये इनसान बनिये संगठीत रहिए और जो काबिल है उसको आगे करके उसका साथ दीजिए सडकों पर भी साथ दीजिए और उसको संसत्तक पहुंचाने में भी साथ दीजिए ह हम लोग अभी भी लट रहे हैं रेजर्वेशन के लिए हमें लटना चाहिए एडुकेशन के लिए ट्रेनिंग के लिए पोचिंग कांसलिंग के लिए हाथ फैलाने से भीक मिलती है अधिकार नहीं मिलते हैं कुछ भी लेना है तो छीनना पड़ेगा आटिफिशल इंटेलिजेंस विल टेक ओवर आज जोब्स और रोबोट्स तो व्याइब फाइटिंग पर रेजर्वेशन ना मैं हिंदू हूँ ना मैं मुसल्मान हूँ हाँ मैं मजदूर हूँ हाँ मैं किसान हूँ पर सबसे पहले मैं एक इंसान हूँ मानोर संपान के योगये यहां उपस्तित सभी माननिया सदस्य और मेरे मीडिया बंधू आयोजन करता और सामने बैठी मातरी शक्तिक नपी को मैरी तरफ से नमस्का हूँ न मैं हिंदू हूँ ना मैं मुसल्मान हूँ हा जूढ मैं मजदूर हूँ हाँ मैं किसान हूँ पर सबसे पहले मैं एक इंसान, जय किसान, जय समेथा, आप सबने यहां बुलाया और बोलने का मोका दिया, उस सब के लिए आपके अती धन्यवादी हूँ, किसान समाज का प्रतिनिधित्व करती हूँ, सुमन हुड़ा, महिला प्रदेश अध्यक्ष, भारतिय किसान यूनियन चड़ूने, आज यहां पे मातरी शक्ती को कम देखके थोड़ा दुख भी हो रहा है, और खुशी भी है कि कम से कम कुछ परसेंट तो हम लोग यहां पे आ किसान, मजदूर, किसान और मजदूर के नाम पे यह राजमनेतिक पार्टियां हमेशा वोट लेती आई है, हम किसान के लिए यह कर देंगे, हम मजदूर के लिए यह कर देंगे, हम किसान के बच्चों के लिए यह सुविधाएं लाएंगे, हम मजदूरों के लिए यह ब मोट लेके वह सुविद्धाई उनोंने खुद के लिए जूटाई खुद के बच्चों के लिए जुटाई आज उनके बच्चे घरों में बैठ के प्राइक्टेस कर रहे हैं कॉम्पेटेव एक्जाम्स की तैयारी कररे है injection Our हमारे बच्चे उन्होंने धर्म और कावडों की तरफ हरिद्वार की तरफ धकेल कर वहां उन्होंने उस रास्ते पे उनको लगा दिया ताकि वो उस कॉंपिटीशन में शामिल ही ना हो सके उनको धर्म की एक ऐसी अफीन चटा दी गई है कि वो कुछ समझ नहीं पा रहे अग आप लोगों ने यहां से अनॉंस किया है कि आगे प्रोग्राम का बात हुई यहां से की सड़क पर उतरिये तो हम औरेडी सड़कों पर हैं हम वो टीम हैं जो तो तेरा महीने दिल्ली की सड़कों पर बैठे हुए थे, हमने दिल्ली की सरहदों पर बैठके लड़ाई लड़ी और उस ताना शा को जुकाया है, तो आपकी जो भी लड़ाई होगी उसमें हमारा सहयोग 100% रहेगा, जहां भी जरूरत हो याद कीजेगा, हम जहां पर आपक वो महील आएं थी, जो कुछ भी कर गुजरने को तयार थी, तो मैं आपसे एक विनवर दिवेदन करना चाहूँगी, कि अगली बार जब भी आप यहां आएं, अपने घर से अपनी माता, अपनी बेहन, अपनी बेटी या अपनी बीवी की हिस्सेदारी भी यहां करें, हम व वहां की विस्सेदारी का दावा कर सकते हैं, वरना इन खोकले बातों का कोई फायदा नहीं होगा, हमें कोई भी अधिकार मांगने से नहीं मिलता, हाथ फैलाने से भीग मिलती है, अधिकार नहीं मिलते, कुछ भी लेना है तो छीनना पड़ेगा, और उस छीनने के लिए हम हमें इतना intellectual होना चाहिए कि हमारी आने वाली नसले सवाल कर सके सामने वाले की आँखों में आखे डाल के, जब आपको कहते हैं कि आप राजनेतिक हो रहे हैं, आप तो राजनेती के भूखे हैं, आप इसी लिए ये समाज सेवा कर रहे हैं, तो आप उनसे पूछ सकते हैं, सामने खड़े हों के उनकी आख में आख डाल के पूछ सकते हैं कि क्या सत्ता तुम्हारे बाप की जागी रहे हैं, क्या हमारे बच्चे सत्ता में क्यों नहीं आ सकते, क्या हम आप लोगों के सामने ऐसे ही प्लेट लेके घूमते रहेंगे और आपकी दरियां बिचाते रहे कि क्यों क्या हमारी माऊं ने इसे बेटे बेटिया पैदा नहीं किये हैं क्या उन में इतनी समस्दारी नहीं है कि वह उस सीट पर जाके बैठ सके और अपने लिए कानून बना सके हम क्यों गिडगडा रहे हैं सड़कों पे कि आप हमारे लिए ये कानून बनाई हमारे लिए वो कानून बनाई कानून बनाने वाले बनिये जात धर्म में मत बढ़िये 35 बना में एक का नारा दे के आपको अलग कर दिया जाता है कभी जात की अफीम सुगा दी जाती है कभी धर्म की अफीम सुगा दी जाती है उस सबसे उपर उठिये, इनसान बनिये, संगठीत रहिए और जो काबिल है उसको आगे करके उसका साथ दीजिये, सडकों पर भी साथ दीजिये, और उसको संसत तक पहुंचाने में भी साथ दीजिये, हम भी आपका साथ देगे. जैसा कि पुरूसों ने कहा है, गुरूं ने कहा है, कोई किसी को कुछ ना दे है, जो ले है ने जो बल से ले है, तो वो बल आप अपने आप में पैदा करें, और जब जिस दिन वो बल पैदा हो गया, जिस दिन वो बल और ताकत की हुजूम के साथ आप संसत की और चलेंगे, तो वो संसत भी डोलेगी, यह मेरा वादा है, जै हिंद, जै किसाज, जै समिधा! जै किसा दिशान के दिशान दिखापों में बढ़ सकेंगा। उसके लिए मैं दॉक्तर धंकर जी को धन्यवार देना चाहूंगी, यह उन्हीं का बेकचायल का और का प्ली नोच जी का. So, first of all, what we are discussing right now here is the Basics. लेकिन हम लोग बहुत आगे पहाद चुके हैं हम लोग अभी भी लड़ रहे हैं reservations के लिए हमें लड़ना चाहिए education के लिए trainings के लिए coachings and counselling के लिए the main thing is आगे आने वाले समय में दॉक्रिया नहीं रहेंगी आपको इस चीज का पता भी है ताइम तो टाइम और इस बारे में आटितास भी पटते हैं आटिफिशल इंटेलिजेंस विल टेक ओवर और जॉब्स और रोबॉट्स तो भाई आपकी फाइटिंग पर रेजोवेशन फाइट पर नॉट अले रेजोवेशन जो आपकी भागेदारी है वो बठाएए सरकार में काउंसल कीजिए अपने बच्चों को ट्रेन कीजिए पर इनेक्स लेवर आदी लड़ाई तो आप लोग लड़ लेँ है रेजोवेशन की थूफ आपके बच्चे प्रिपेर्ड हैं इस चीज़ के लिए बिल्कुल नहीं मैंने आज की मीटिंग के लिए बहुत कुछ प्रिपेर किया था बट देना थौट मेजर पॉइंट्स तो कबर होई चुके है लेकिन हमें उन मुद्वे बात करनी है जो अच्चुली में इसू है we are not talking about artificial intelligence we are not talking about the technical skills required for the jobs हमें रेजर्वेशन मिल जाएगा लड लेंगे हम दर्ना नहीं नहीं कोई बात की we will start with you but will you be able to handle it जब आपको प्रेशर आएगा कि आपके सामने वाली लोग इक में टेखनी कली सांद है what will you do there you will say I have the reservation no that will not work so work on the ground first what you need you need education उसके लड़िये training चाहिये आप लोगो को उसके बाग ही हम कुछ कर पाइडे so half of the fight will be over with reservation and half with your skills thank you so much खुशल